वैसे तो खीरे का रायता कभी भी खाया जा सकता है, मगर गर्मियों के मौसम में खीरे के रायते को ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, क्योंकि इसमें वो सभी पोषक तत्व होते हैं जिनकी ज़रूरत आपके शरीर को इस मौसम में होती है। कब्ज़ की समस्या होती है कम। अगर आपको कब्ज़ की समस्या हमेशा बनी रहती है तो आपको रोज़ एक कटोरी खीरे का रायता का सेवन करना चाहिए। यदि आप ऐसा नियमित रूप से करती हैं तो आपको कब्ज़ की समस्या से बहुत राहत मिलेगी। खीरे में छियानवे परसेंट पानी होता है। दही भी कब्ज़ की समस्या को कम करता है। ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है खीरे का रायता। खीरे में पोटेशियम, मैग्नीशियम और फाइबर होता है। इसे दही के साथ कंज्यूम करके करने पर ब्लड प्रेशर नियंत्रण रखा जा सकता है। अगर आपको हाइपरटेंशन की शिकायत है तो आपको खीरे के रायते का सेवन जरूर करना चाहिए। पाचन तंत्र को बनाता है मजबूत। खीरे का रायता शरीर में ठंडक पहुंचाता है और इस पाचन इसे मतलब पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। इससे आपका वॉल मूवमेंट भी सही रहता है। शरीर में रखता है शरीर को रखता है हाइड्रेटेड। शरीर को हाइड्रेटेड रखने और उसके डिटॉक्सिफिकेशन के लिए आपको रोज़ एक खीरे खाना चाहिए। आप खीरे का रायता बनाकर भी खा सकती हैं। ऐसा करने से आपके शरीर में प्रोटीन भी उचित मात्रा में पहुंचेगा। वेट लॉस के लिए आसान घरेलू उपाय। खीरे के रायते में फाइबर की अधिक मात्रा होती है। इसका नियमित सेवन करने से आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म रेट बेहतर होता है और इससे आपको वेट लॉस करने में मदद मिलती है।